कि जो महिलाएं फिज़िकली एक्टिव नहीं हैं, यानी सेडेंट्री लाइफस्टाइल है, इवन वर्किंग वुमन जो आजकल कंप्यूटर के सामने बैठी रहती हैं, तो सेडेंट्री लाइफस्टाइल मतलब एक्टिव जीवन शैली अगर नहीं होती तो उससे Breast Cancer का रिस्क बढ़ता है। समझने की बात ये भी है कि हर गांठ ज़रूरी नहीं कैंसर है। उत्तराखंड बहुत पहले के मुकाबले में बहुत ज़्यादा प्रगति के रास्ते पे है और काफ़ी अच्छी हेल्थ फैसिलिटीज़ यहाँ पे भी यहाँ के लोगों को अवेलेबल अब होती जा रही है।
देश भर में मेडिकल के क्षेत्र में लगातार बढ़ती चुनौतियों को लेकर डॉक्टर सजग हैं और हमारे साथ अभी डॉक्टर मीनू वालिया मैम हैं जो मैक्स में कैंसर की स्पेशलिस्ट हैं और आज उत्तराखंड पहुंची है। मैम, आपका स्वागत है News Today Network में। किस तरह से मैम लगातार हम देश में देख रहे हैं या फिर उत्तराखंड में लगातार कैंसर के जो मरीज हैं, Breast Cancer से लेकर अधिकांश महिलाओं में इस तरह की जो समस्याएं हैं ये होती हैं, किस तरह से इसका इलाज किया जा सकता है?
Breast Cancer एक ऐसी बीमारी है जो हर दुनिया में एक ही डिफरेंट लेवल पे बढ़ती जा रही है और हमारे देश में भी बहुत ज़्यादा पहले से ज़्यादा बढ़ गई है। और आज की डेट में हम बहुत सारी महिलाओं में, इवन जो कम उम्र की महिलाओं हैं उनमें भी Breast Cancer पा रहे हैं। पर Breast Cancer का जो इलाज होता है उनमें तीन मेन मोडालिटीज़ होती हैं, जिसमें हम एक सर्जरी होती है, दूसरा सिकाई यानी रेडिएशन थेरेपी होती है और तीसरा जिसे हम कहते हैं सिस्टमिक थेरेपी। सिस्टमिक थेरेपी में बहुत सारे मरीज़ों में आपको कभी कीमोथेरेपी देना पड़ता है या हार्मोनल थेरेपी होता है या इवन टारगेटेड थेरेपी या इम्यूनोथेरेपी, जो आजकल की नई ज़माने की थेरेपीज़ हैं, एडवांस थेरेपीज़ हैं, उनको भी आपको देना पड़ता है। तो कौन से मरीज़ में क्या करना पड़ेगा ये बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। पहले Breast Cancer की स्टेज कौन सी है, क्या वो अर्ली स्टेज का कैंसर है या थोड़ा बढ़ चुका है और उसकी क्या टाइप है। पहले जब हम बायोप्सी करते हैं तो हम कुछ और मार्कर्स या कुछ और चीज़ें टेस्ट करते हैं Breast Cancer के सेल्स पे कि उसमें कौन से टारगेट्स प्रेजेंट है और इस हिसाब से हर पेशेंट का ट्रीटमेंट डिफरेंट होता है। Breast Cancer ज़्यादातर महिलाओं में एक गांठ के रूप में प्रस्तुत होता है। ये सबसे कॉमन सिम्टम है। पर समझने की बात ये भी है कि हर गांठ ज़रूरी नहीं कैंसर है। पर अगर किसी भी महिला को अपने ब्रेस्ट में, अपने स्तन में कोई गांठ महसूस हो रही है तो उनको अपने डॉक्टर के पास, अपने करीबी डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए ताकि वो उसकी सही तरह से जांच कर पाएँ और उनको एक तरह से पता कर पाए कि ये कहीं कैंसर की गांठ तो नहीं है। तो ज़्यादातर केसेस में ये गांठ के रूप में आता है, पर बहुत सारे केसेस में ज़रूरी नहीं है कि हमेशा गांठ ही होए। कई बार ब्रेस्ट का साइज़ चेंज होना या उसका स्किन चेंज होना, स्किन में डिसकलरेशन होनी और इसके अलावा निपल में कुछ चेंजेस जैसे निपल डिस्चार्ज होना, स्तन से कोई इसी तरह का डिस्चार्ज या पानी का रिसना या फिर निपल इरोजन होना, इस तरह की चीज़ें हैं जो कॉमनली होती है, जो Breast Cancer का चिन्ह हो सकती है।
मैम, खान पान को लेकर किस तरह से ध्यान देना चाहिए? खासकर आज के समय में हम देखते हैं कि खान पान बहुत ज़रूरी होता है। जिस समय बच्चे को जन्म देती हैं महिलाएं, उस समय किस तरह के खान पान उन्हें ध्यान रखना चाहिए?
Breast Cancer एक ऐसा कैंसर है जिसमें हम कहते हैं कि बहुत सारे रिस्क फैक्टर्स होते हैं। रिस्क फैक्टर्स यानी कि ऐसे ये जो जीवन शैली अगर इस तरह की होएगी या खान पान एक पर्टिकुलर तरह का होता है तो Breast Cancer या स्तन का कैंसर होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इन्हें हम कहते हैं मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर्स। अगर हम इसके बारे में जानते हैं तो हम उसको चेंज कर सकते हैं और अपना Breast Cancer होने का रिस्क को कम कर सकते हैं। जैसे लाइफस्टाइल या जीवन शैली का रिस्क फैक्टर जो एक होता है कि जो महिलाएं फिज़िकली एक्टिव नहीं हैं, यानी सेडेंट्री लाइफस्टाइल है, इवन वर्किंग वुमन जो आजकल कंप्यूटर के सामने बैठी रहती हैं क्योंकि घर में बाइयाँ होती हैं तो हमारी फिज़िकल एक्टिविटी नहीं होती है, तो सेडेंट्री लाइफस्टाइल मतलब एक्टिव जीवन शैली अगर नहीं होती तो उससे Breast Cancer का रिस्क बढ़ता है। जो लोग अपना नियमित बैलेंस डाइट नहीं खाते हैं या फिर बहुत ज़्यादा पैकेज्ड खाना खाते हैं जिसमें आपके फास्ट फूड हो गए, जो प्रिजर्व फूड हो गए, बहुत सारे प्रिजर्वेटिव्स वाला खाना होता है, जिस तरह की जो वेस्टर्न डाइट्स हमें जिसे कहते हैं जिनमें फल सब्जियां वगैरह कम होती हैं, उनसे भी Breast Cancer होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसके अलावा ये भी पाया जाता है कि जिन महिलाओं में शादी लेट होती है या बच्चा लेट होता है या फिर स्तनपान नहीं होता, इन महिलाओं में भी Breast Cancer होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं।
मैम, क्या ब्रेस्ट को रिमूव किए बिना इसको ठीक किया जा सकता है?
यस, ज़रूरी नहीं है कि हर Breast Cancer के मरीज़ को अपनी ब्रेस्ट, उनमें हमें ब्रेस्ट रिमूव ही करनी ज़रूरी नहीं होती है। अगर स्पेशली अगर हम Breast Cancer को जल्दी पकड़ लेते हैं, अर्ली Breast Cancer होता है, तो उन बहुत सारे केसेस में हमें पूरी ब्रेस्ट रिमूव करने की ज़रूरत नहीं है। हम केवल ब्रेस्ट का छोटा सा एक टुकड़ा, जिसे हम कहते हैं ब्रेस्ट कंजर्वेटिव सर्जरी, सिर्फ उसी को रिमूव करके बहुत अच्छे रिजल्ट्स दे सकते हैं। इवन ऐसे महिलाओं का सर्वाइवल बिल्कुल नॉर्मल सर्वाइवल की तरह हो सकता है। इसके अलावा ये बहुत सारी अच्छी नई तरह की दवाइयाँ हैं, नई तरह की मेडिसिन्स हैं जिसमें हम कैंसर्स को काफ़ी कम कर सकते हैं और उसके बाद अगर चाहें तो ब्रेस्ट को सेव कर सकते हैं। और फिर इसके अलावा भी अगर कई बार होता है कि किसी वजह से, जैसे वो मल्टीसेंट्रिक कैंसर है, दूर दूर तक फैला हुआ है और हमें ब्रेस्ट रिमूव करनी पड़ भी रही है, उनके महिलाओं को भी निराश होने की ज़रूरत नहीं है, because बहुत अच्छे से अच्छे ब्रेस्ट रिकंस्ट्रक्शन के प्रोसीजर्स अवेलेबल हैं जिसमें ब्रेस्ट को फिर से रिकंस्ट्रक्ट किया जा सकता है और वो बिल्कुल अपनी नॉर्मल लाइफ को जी सकती है।
मैम, उत्तराखंड में किस तरह से आप आज उत्तराखंड में आई हैं, किस तरह से मेडिकल के क्षेत्र में आप देखती हैं उत्तराखंड को, क्योंकि दिल्ली में आप हैं मैक्स में तो बहुत बड़ा वहाँ पर उत्तराखंड से भी बहुत सारे लोग वहाँ पर आते हैं, किस तरह से देखते हैं यहाँ की जो मेडिकल सुविधा?
Uttarakhand की मेडिकल सुविधाएं डेफिनेटली आज की डेट में पहले से बहुत बेहतर है और बेहतर होती जा रही है। और यहाँ के जो इंडियन मेडिकल एसोसिएशन है वो काफ़ी एक्टिव एसोसिएशन है, नियमित रूप से काफ़ी सारे कार्यक्रम करते रहते हैं और इन कार्यक्रम में मैं कई बार आ चुकी हूँ और हम लेक्चर्स वगैरह लेते रहते हैं। तो जो इंट्रैक्शन होता है डॉक्टर्स के बीच में, जो हमारा नॉलेज का आदान प्रदान होता है, तो उससे लग रहा है कि उत्तराखंड बहुत पहले के मुकाबले में बहुत ज़्यादा प्रगति के रास्ते पे है और काफ़ी अच्छी हेल्थ फैसिलिटीज़ यहाँ पे भी यहाँ के लोगों को अवेलेबल अब होती जा रही है।
Thank you so much ma'am, News Today Network से खास बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत आभार।
Thank you, thank you.